इसके पहले दो मिटिंग हो चुकी और सब के बारे में आपसे चरचा की जा चुकी और भूत अछे ढंसे कल से भी बाच्चीत हुई और आज मिटिंग हो करके हम लोग अपना प्रचार प्रशार का काम करते रहेंगे तो यह सब आजता है हो गया है इसलिए इसके बारे मैं आपको बता दीए और बड़ी खुसी की बात है और अब आप समझ लेजिए कि जितनी पार्टियां आप एक जू ठोकर के काम कर रही है तो आप अच्छी तर प्रेश घा गया कि कैसे मीडिया पर ही कबजा कर लिया बंग है को यह बी दूसरे की बात कम चपता और ज्यादा तर उन्हीं की बात स्पते रहती है कितना काम पहले हुआ है अलग-अलग राज्यों ने कितना काम किया दूसरे पाटियों उसका कम चपता आइए कम करते हैं अव ज़्यादा छपता रहता है तब ही तब आप लोगों पर कब जाना है जी तब तब पाए है और जब एक बार उनसे मुक्ती मिलेगी तब आप सब प्रेस वाले आजाद होईएगा और जो आपको उचित लेगा वही लिखिएगा और वही बूरिएगा और ये बहुत प्रेस के लोग कुछ लिखते हैं कहीं क्या काम हो रहा है क्या ठीक नहीं हो रहा है वो जब लिखते हैं तो उसका असर जनता पर कितना पड़ता है और आज कल देख रहे हैं कोई काम नहीं कर रहे हैं अखाली उनका बढ़ाई हो रहा है आज जो राज्यवाला वेचारा जो की चर्चा कम होती यह नहों गया इसलिए पटाइया दूसरी चीह है देश के इतिहास कोई बदलना चाहते हैं तो हम लोग सब मिल करके देश की इतिहास को नहीं बदलने देगे और सब मिल करके जो अपना देश है वो पूरा मजबूती के साथ होगा और समाच के हर तबके का उत्थान होगा और किसी की उपेक्षा नहीं होगी तो इसलिए सब मिल करके और जानते भी नहें बहुत कोशीश चलते रहते हैं हिंदू-मुस्लिम कुछ इधर-धर हो जाए लेकिन सब को एक जुठो करके नहीं जी देश तो सब का है न तो सब एक जुठो करके तो सब मिल करके अज सारा अच्छा काम कर रहें तो सब को लेकर के आगे बढ़ाना है और तो इसलिए जरूरी है कि अब सब लोग अब अच्छा हो गया है सब लोगों को अपना-पना अधिकार था तो लेकिन अब इतना जादा हम कोशिस करते रहे बहुत कहते रहे कि दिना मिल जाए तो बात समस्ते समस्ते हो गया अब तो हम यहीं चाहते हैं कि अब तेजी से काम हो तो आज ही तै कर लिया है लोगों ने कि अब तेजी से हम हम लोगों को भी तो इलर्ट रहना न पड़ेगा इसलिए हम लोग सब इंटरनल बात पूरा कर लिए यहीं पूरा बारती है और बाकि कई लोगों को अब जिम्मेवारी दे दी गई है सब तरह का काम करेंगे इसके लिए बहुत अच्छा है और आप सब लोगों से भी आग्रफ करेंगे कि किरपा करके जब हम लोग अब एक जूठ हो गए हैं तो हम लोग के काम का भी थोड़ा आप लिखते रहिएगा थोड़ा पर